आजकल लोगों ने ब्लैक मैजिक को बहुत कैजुअल ले लिया है। मतलब छोटी से छोटी लड़ाई भी हो जाए तो इंसान किसी पे भी ब्लैक मैजिक कर देते हैं, ये सोचे बिना कि उस इंसान पे इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। ऐसा ही इंसिडेंट आज का भी है। ये इंसिडेंट ओडिशा का है, जहाँ पे ऐसी ही छोटी सी बात के लिए एक औरत पे जिन छोड़ दिया, और शायद जिस औरत पे ये जिन छोड़ा गया उसकी असल में गलती थी भी नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये इंसिडेंट हमसे शेयर किया ओडिशा में रहने वाले तुषार ने। तुषार ने अपने गांव का नाम बताने से मना किया है फॉर ऑब्वियस रीजंस। इस इंसिडेंट की शुरुआत आज से लगभग दो साल पहले 2022 में हुई थी, और ये जो इंसिडेंट हुआ था ये तुषार के अंकल और आंटी के साथ हुआ था। असल में तुषार के जो अंकल हैं वो एक गाड़ी चलाते हैं, जैसे लोग रेंट वगैरह पे बुक करते हैं गाड़ियाँ, उस तरह की गाड़ी। तो ये दिन भी इसी तरह का था और उनको बुकिंग पहले से मिली हुई थी। अब इन्हीं के गांव में एक कपल रहता है जिनकी एज होगी लगभग 65-70 के अराउंड, और उनको भी कहीं जाना था। तो उन्होंने तुषार के अंकल को बोला कि वो उनको छोड़ दें, लेकिन तुषार के अंकल की पहले से ही बुकिंग थी और उन्होंने उनको वैसा ही बोला। ये बोल के वो अपनी बुकिंग के लिए चले गए, लेकिन इनको पता भी नहीं था कि इनकी फैमिली को, स्पेशली इनकी वाइफ को इसके कॉन्सिक्वेंसेस के झेलने पड़ेंगे। तो अब ये दिन तो उनका नॉर्मल गया, अगला दिन भी सही था, लेकिन रात को उनके साथ कुछ अजीब चीज़ें होनी शुरू हुई। जैसे जो तुषार की आंटी हैं वो रात को एकदम से बेहोश हो गई। ना उनको कोई बीमारी थी, ना उनको कोई प्रॉब्लम थी, और ना ही वो कुछ अनयूजुअल सा फील कर रहे थे दिन में, लेकिन ऑल ऑफ सडन रात को वो बेहोश हो गए। बहुत मुश्किल से जो तुषार के अंकल और उनकी मॉम हैं उन्होंने उनको होश में लाया। इसके बाद वो सो गए कि शायद ये रेस्टलेस हों, उस वजह से इनके साथ ऐसा हो रहा था। लेकिन रात के दो बजे चीज़ें और भयानक होनी शुरू हुई। तुषार के अंकल की जैसे ही नींद खुली तो उन्होंने देखा उन्हीं के बेड पे तुषार की आंटी उनके पास ही बैठे हुए हैं और वो कुछ विस्पर कर रहे थे। तुषार के अंकल को ये चीज़ें अच्छी नहीं लग रही थी। उन्होंने तुषार की आंटी के क्लोज जाने की कोशिश की तो उन्होंने देखा कि तुषार की आंटी बहुत ही ऐसे क्रीपी से वे में हंस रही थी ज़ोर ज़ोर से, और वो ऐसा लग रहा था कि वो पोजेस्ड हो गई है, वो अपने कंट्रोल में ही नहीं है। तुषार के अंकल को ये चीज़ें बहुत अजीब लगी क्योंकि उन्होंने अपनी वाइफ को कभी ऐसा देखा ही नहीं था। उनकी शादी को टाइम भी काफ़ी हो गया था, लेकिन ये चीज़ें उनको बहुत अजीब लग रही थी। वो फटाफट से भाग के अपनी मोम के कमरे में गए जो कि काफ़ी एजड थे। तो उनको वो वापस अपनी वाइफ के पास लेके आया। उन्होंने जैसे अपनी बहू को देखा तो वो समझ गए कि इसके साथ कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर हो रही है, क्योंकि वो पूजा पाठ में बहुत बिलीव करते थे और उनको इन चीज़ों का नॉलेज भी था, इन चीज़ों का आइडिया भी था। वो फटाफट से अपने मंदिर की तरफ गए और वहाँ से गंगा जल लेके आए जो उन्होंने तुषार की आंटी पे छिड़का। उसके बाद उन्होंने हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दी। देखते ही देखते जो तुषार की आंटी ऐसे क्रीपी से वे में हंस रही थी और कुछ विस्पर किए जा रही थी जो उनको समझ भी नहीं आ रहा था, अचानक से बेहोश हो गई। अब इसके बाद उन्होंने डिसाइड किया था कि एक बार इसको पहले हॉस्पिटल लेके जाएंगे, हो सकता है जो चीज़ें वो सोच रहे हैं वो ना हो, और ये सोच के वो भी सो गए कि चलो जब इसको होश आएगा तब देखेंगे क्या करना है। अब इसके बाद अगले दिन जो तुषार की आंटी हैं वो बहुत वीक फील कर रही थी। खैर फैमिली ने पहले ही प्लान किया था कि उनको हॉस्पिटल एक बार लेके जाना है, और अल्टीमेटली सिचुएशन ही ऐसी बन गई थी कि उनको हॉस्पिटल लेके जाना ही पड़ा क्योंकि वो इंटरनली बहुत वीक फील कर रहे थे। लेकिन हॉस्पिटल जाके उनको कुछ और भी अजीब सुनने को मिला। उनको पता चला कि तुषार की आंटी एकदम नॉर्मल है, उसको कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं। तो फिर जो पिछली रात को उनके साथ हुआ था वो था क्या? अब जो तुषार के अंकल हैं उन्होंने तुषार के डैड को फ़ोन किया। तुषार के डैड अपनी फैमिली के साथ नहीं रहते, बल्कि वो जॉब करते हैं, तो वो सिटी एरिया में रहते हैं जो कि उनके गांव से लगभग 200 किलोमीटर दूर है। तुषार की फैमिली से भी इनकी बात हुई तो उनको लगा कि शायद इनको वहम वगैरह हुआ होगा। उन्होंने बोला कि कोई बात नहीं, रिलैक्स रहो, रेस्ट करो, हो सकता है इंसान कभी-कभी रेस्टलेस हो जाता है जिस वजह से ये चीज़ें होने लगती हैं। तो उन्होंने बोला थोड़ा टाइम दो सिचुएशन को, फिर देखो क्या करना है। मतलब अगर आपको कॉन्टेक्स्ट समझ नहीं आ रहा तो मैं बता दूं कि तुषार जिन अंकल आंटी की बात कर रहा है वो उसके डैड के छोटे भाई और उनकी वाइफ हैं, मतलब ये दोनों सगे भाई हैं। अब इसके बाद जैसा तुषार के डैड ने उनको बताया था वैसे ही हुआ। जो तुषार की आंटी थी उनको रात में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई, वो एकदम नॉर्मल थे। लेकिन ये जो भी चीज़ थी ये शायद तुषार की आंटी से हट के तुषार की दादी भी चली गई थी। और उनको रात को एक अजीब सा सपना आया जिसमें उनको कोई इंसान दिखाई दे रहा था जिसने वाइट कलर की धोती पहनी थी और वाइट कलर का टावल शरीर पे लपेटा हुआ था। और ये जो इंसान था ये बूढ़ा इंसान था और ये उनको बार बार यही बोले जा रहा था कि मैं तेरी फैमिली को बर्बाद कर दूंगा, मैं तेरी सारी फैमिली को ख़त्म कर दूंगा। ये चीज़ तुषार की दादी ने अभी बहुत सीरियसली नहीं ली थी क्योंकि उनको लग रहा था कि सपने रैंडम होते हैं, हो सकता है ये भी कुछ रैंडम सपना हो, उनकी असल ज़िंदगी से इसका कोई लेना देना ना हो। लेकिन शायद तुषार की दादी इस मामले में गलत थी। अब ये रात तो वो इसके बाद सो ही नहीं पाई ढंग से, उनके दिमाग में यही चीज़ें घूमे जा रही थी। हालांकि वो कोशिश कर रहे थे कि इस बारे में इतना सोचे ना, लेकिन ऐसा सपना आना जो ज़िंदगी में उनको कभी नहीं आया, एक ऐसी फिगर दिखाई देना और ऐसी बातें होना, वो भी तब स्पेशली जब तुषार की आंटी के साथ ऐसी चीज़ें हो रही थी। तुषार की दादी रात भर परेशान रही, वो सो ही नहीं पाई। अब अगले दिन चीज़ें और भी भयानक होने वाली थी। जो तुषार की आंटी थी उनकी तबीयत फिर से ख़राब होनी शुरू हो गई, उनको बहुत हाई फीवर आना शुरू हो गया। फैमिली ने दवाई दी उनको कि रेस्ट करें थोड़ा और उसके बाद ठीक हो जाएगा, लेकिन शायद ये चीज़ें कुछ और थी और शायद कहीं ज़्यादा भयानक थी। तुषार की दादी ने तुषार की आंटी को मेडिसिन दे के सुला तो दिया था, लेकिन उनके दिमाग में फिर भी चीज़ें घूम रही थी कि शायद जो उनके साथ हो रहा है वो ब्लैक मैजिक भी हो सकता है।
खैर जैसे तैसे ये दिन निकला। जैसे ही शाम हुई तो चीज़ें और भयानक होनी शुरू हो गई। जो तुषार की आंटी थी वो बेड पे बैठी हुई थी, उनका हेड डाउन था और वो अपने सर को आगे पीछे घुमाई जा रही थी, जैसे औरतों को भार आता है। जैसे भूत प्रेत जिनको लगे होते हैं वो इंसान जब तांत्रिकों के पास जाते हैं तो वो जैसे अपना सर घुमाते हैं, तुषार की आंटी भी बिल्कुल वैसा ही कर रही थी। तो जो उसकी दादी हैं उनको इन चीज़ों का नॉलेज है, वो बिना डरे उनके पास गई और वो बस बार बार यही पूछे जा रही थी कि तू कौन है, तू क्या चाहता है, क्योंकि वो समझ गए थे कि इसके अंदर कोई तो और चीज़ है, ये उनकी बहू नहीं है। वो कॉन्टीन्यूसली यही पूछे जा रहे थे। थोड़ी देर तक तुषार की आंटी से कोई जवाब नहीं आया, लेकिन फाइनली वो जो भी चीज़ उनके अंदर थी वो बोली। इस बार ये जो आवाज़ थी ये तुषार की आंटी की नहीं थी, बल्कि ऐसा लग रहा था कि उनके अंदर से कोई मर्द बोल रहा है और ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा क्रीपी थी। ये आवाज़ बिल्कुल वही बातें कर रही थी जो पिछले कल रात को तुषार की दादी के सपने में आई थी। और तुषार की आंटी वो पोजेस्ड वॉइस में यही बोले जा रही थी कि मैं तुम्हारी फैमिली को बर्बाद कर दूंगी। अब इसके बाद फैमिली श्योर हो गई थी। इनफैक्ट जो तुषार की दादी हैं उनके दिमाग में जो पहले से ही चीज़ें चल रही थी उसके लिए वो श्योर हो गए थे कि हमारी फैमिली पे किसी इंसान ने ब्लैक मैजिक कर दिया है, जिससे उन्होंने कोई जिन वगैरह हमारे यहाँ पे भेज दिया है, जिसकी वजह से तुषार की जो आंटी हैं वो पोजेस्ड हो गई हैं। अब इसके बाद तुषार के डैड जिस सिटी में रहते थे वहीं पे उनका जो अपार्टमेंट था उसके पास ही एक तांत्रिक रहता था। तुषार के अंकल ने तुषार के डैड को कॉल किया। उन्होंने उनको सब कुछ बताया जो कुछ भी उनके साथ हो रहा था पिछले कुछ दिनों से, और अब जो तुषार की आंटी की हालत थी। और उन्होंने उनसे अर्ज भी की कि वो रात को ही निकल आए उस तांत्रिक को साथ में लेके, अगर पॉसिबिलिटी है तो। तुषार के डैड उस तांत्रिक के पास गए। उन्होंने रात को ही उस तांत्रिक को सब कुछ बताया जो कुछ भी तुषार की आंटी के साथ हो रहा था। तांत्रिक भी वो अच्छा इंसान था। उसने जैसे ये सब कुछ सुना उसको पता चला कि कोई इंसान प्रॉब्लम में है, सीरियस प्रॉब्लम में है, तो वो भी उनके साथ चलने के लिए रेडी हो गया। अब अगले दिन सुबह वो तुषार के अंकल के घर पे पहुंचे। वहां पे उस तांत्रिक ने जैसे ही तुषार की आंटी को देखा वो समझ गया कि ये पोजेस्ड है, इसके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जो कि इसकी बॉडी को हार्म पहुंचा रही है, इनफैक्ट पूरी फैमिली को हार्म पहुंचा रही है। तुषार की आंटी को देखने से ऐसा लग रहा था कि उनके शरीर के अंदर ब्लड ही नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा पेल हो गई थी। और इसके बाद इस तांत्रिक ने तुषार की आंटी को अपने पास बैठाया और उन्होंने कुछ मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। थोड़ी ही देर में तुषार की आंटी को फिर से बाहर आ गया और वो फिर से उसी स्टेट में पहुंच गई जिस स्टेट में वो पिछले कल थी, जब तुषार की दादी उनसे बात कर रही थी। अब तांत्रिक ने भी उससे पूछना शुरू किया कि आखिरकार तुझे भेजा किसने और तू चाहता क्या है। तो थोड़ी देर तो तुषार की आंटी ने कुछ बोला ही नहीं, वो बस अपने सर को आगे पीछे घुमाई जा रही थी। पाँच छः बार पूछने के बाद उन्होंने बताया कि मैं इस फैमिली को ख़त्म करने यहाँ पे आया हूँ, मुझे इस फैमिली को ख़त्म करने के लिए किसी ने भेजा है और जिसने भेजा है वो इसी गांव का एक बूढ़ा इंसान है। तांत्रिक ने उनकी हालत देखी, लेकिन उसको समझ आ गया था कि इलाज यहाँ पे नहीं हो सकता, इसके लिए उनको तांत्रिक के आश्रम ही जाना पड़ना था। तो तांत्रिक ने तुषार की आंटी को कुछ चीज़ें बना के दी और उस तांत्रिक ने बोला कि आज की रात जैसे तैसे निकालने की कोशिश करना और अगले दिन इसको मेरे आश्रम में लेके आना, वहाँ पे इसका पूरी तरह से इलाज हो जाएगा। लेकिन शायद ये रात भी उनके लिए बहुत भारी होने वाली थी। ये बोल के तुषार के मोम डैड और तांत्रिक वापस चले गए।
लेकिन पीछे से अभी इन सब चीज़ों से भयानक कुछ होने वाला था। अब ये जो रात थी, इस रात को चीज़ें और भयानक होनी शुरू हुई। जो तुषार की आंटी है वो रात को अनकंट्रोलेबल हो गई थी। वो चीखे जा रही थी कॉन्टिन्यूसली और वैसे ही सर नीचे करके सर को आगे पीछे घुमाई जा रही थी। ऐसा लग रहा था कि जो कोई भी चीज़ इनके अंदर है उसको इन चीज़ों का पता चल गया था कि ये सोल्यूशन देख रहे हैं इस चीज़ का कहीं ना कहीं से। और वो जो भी चीज़ थी, वो जो भी जिन था, भूत था, प्रेत था, वो उनको हार्म करना चाहता था। लेकिन जैसे तुषार की दादी ने, मैंने आपको पहले बताया, गंगा जल छिड़कना शुरू कर दिया उन पर, और उसके बाद तुषार की दादी तुषार की आंटी के पास बैठ गई और उन्होंने हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दिया। बड़ी मुश्किल से जो तुषार की आंटी है वो कंट्रोल में आई। इसके बाद अगले दिन सुबह जैसे वो निकलने लगे तो उन्होंने देखा कि उनके गेट पे एक बहुत बड़ा पत्ता रखा हुआ था जिस पे थोड़े से चावल थे और सिंदूर रखा हुआ था। उनको लगा कि शायद तांत्रिक पिछले कल शाम को गए थे तो वो रख के गए होंगे, लेकिन फिर भी उनके दिमाग में एक्सेप्शंस थी तो उन्होंने उस पत्ते को टच नहीं किया। वो उसके साइड से होके सीधा उस तांत्रिक के आश्रम की तरफ निकल गए, क्योंकि चीज़ें इतनी बुरी हो रही थी उनके साथ, वो बिल्कुल भी लेट नहीं करना चाहते थे। अब जैसे ही वो उस तांत्रिक के पास पहुंचे तो तुषार की आंटी को तांत्रिक के पास बैठाया गया। उन्होंने थोड़ी देर ध्यान लगाया और खुद ही आंखें खोल के बोलने लगे कि अच्छा किया तुमने वो पत्ते में रखा हुआ सामान छेड़ा नहीं, नहीं तो वो तुम्हारी सारी फैमिली को हार्म कर देता और ये भी हो सकता था कि तुम्हारी सारी फैमिली उसकी वजह से ख़त्म ही हो जाती। इसके बाद ये जो तांत्रिक था इसने तुषार की आंटी का इलाज करना शुरू किया। तुषार की आंटी फिर से पोजेस्ड हो गई थी और वो बहुत ही अजीबोगरीब हरकतें कर रही थी। जैसे तैसे उस तांत्रिक ने बहुत मुशक्क़तें करके इस जिन को उनकी बॉडी से बाहर निकाला। इसके बाद ये जो तांत्रिक थे उन्होंने फैमिली को समझाने की कोशिश भी की कि आखिरकार ये किया किसने है। ये यूजुअली होता है कि ये जो तांत्रिक बाबा ये जो भी होते हैं इनकी सिद्धियों में ये चीज़ें मिली होती हैं कि ये असल में किसी भी इंसान का नाम नहीं बताते, ये बस स्पेसिफिकेशन बता देते हैं कि वो इंसान इस तरह का है, आपके इतने आसपास रहता है, जिससे फैमिली खुद जज करे, लेकिन ये नाम किसी का भी नहीं बता सकते। ये जो तांत्रिक थे इन्होंने बताया कि ये जो ब्लैक मैजिक किया है ये एक बूढ़े कपल ने किया है और ये जो इसमें से मर्द है, जो बूढ़ा इंसान है, वो आपकी फैमिली को दिन भर घूरता रहता है आपके घर के सामने से, और साथ ही तुषार की आंटी पे वो इंसान दो बार ब्लैक मैजिक कर चुका था। लेकिन तुषार की आंटी की किस्मत अच्छी थी कि टाइम रहते फैमिली ने इसका सोल्यूशन कर लिया। अब इस इंसिडेंट को लगभग दो साल हो गए हैं। तुषार की आंटी एकदम ठीक हैं, उनको ऐसा फिर कुछ भी फील नहीं हुआ। लेकिन वहीं उन्होंने बताया कि जो वो इंसान था, वो जो बूढ़ा इंसान था, उसको कुछ टाइम पहले हार्ट अटैक आया था। और तुषार का मानना इस पे ये भी है कि जो इंसान इस तरह की हरकतें करता है उनके अपने साथ भी कुछ बहुत अच्छा नहीं होता। तो ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं जिनमें हमें पता होता है कि हमारे अड़ोसी पड़ोसी किस तरह के लोग हैं और वो क्या कर सकते हैं, कौन सा इंसान ब्लैक मैजिक जानता है। तो अगर आपको भी ऐसा कुछ आइडिया हो अपने किसी पड़ोसी के बारे में तो बेटर यही होगा कि आप ऐसे इंसानों से दूर रहें और खुद को बचाए रखें।
सो, ये था आज का इंसिडेंट। I really hope आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही अनफॉर्चुनेटली मैं चाहता नहीं किसी के साथ हुआ हो, लेकिन अगर आपके साथ, आपके किसी रिलेटिव के साथ या फिर आपके नोन के साथ कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ है जो आप चाहते हैं कि मैं शेयर करूं अपने चैनल पे, तो आप मुझसे मेरी मेल आईडी या फिर इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So see you next time in the next video. Bye bye.